बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। काउंसलिंग के एस्पेक्ट में भी इंपॉर्टेंट है, टी एफ डब्ल्यू कैसे यूज़ करना है बहुत इंपॉर्टेंट है, काउंसलिंग में कैसे कैसे यूज़ होता है, कहाँ से बनाना था, सब कुछ मैंने बताया है। Hi guys, Vivek this side and you are watching Educative VK. आज का ये वीडियो है, आज का ये वीडियो डिमांड के ऊपर है, मतलब कि सब्सक्राइबर ने डिमांड किया, आप लोगों ने बताया, कमेंट किया कि टी एफ डब्ल्यू के बारे में बताइए कि जो 2020 में आ रहे हैं और जो नए भी हैं जो 2021 का वेबजी देंगे उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है कि जो टी एफ डब्ल्यू तो होता है उसका फॉर्म में कैसे भरें, कहाँ से उसको सिग्नेचर कराएं, कहाँ से बनवाएं, कब बनवाना है, ये सब बहुत सारे क्वेश्चंस माथे में हैं और उसका कोई परफेक्ट आंसर कहीं पे साइट पे कहीं पे मिलता नहीं है। सो आज डिस्कस करेंगे इसके बारे में, क्योंकि मैंने खुद बनाया है बहुत का और मेरा खुद का टी एफ डब्ल्यू, इसलिए मैं बता सकता हूँ आपको बहुत अच्छा से। पहला नंबर बात, और टी एफ डब्ल्यू बनाने के लिए कुछ कुछ बातों का ध्यान भी रखना पड़ता है। सबको टी एफ डब्ल्यू नहीं बना सकते, इसका भी कंजम्पशन है, कुछ मीन्स एजम्पशन है, इस रेस्ट्रिक्शन है, इसके अलावा नहीं तो सभी बना लेंगे, ठीक है। और एक बात, इसका आपका रैंक पे और आपका काउंसलिंग पे भी असर पड़ेगा, तो सब कुछ ज़्यादा डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखना और कहाँ कहाँ से आपको टी एफ डब्ल्यू बनाना सब कुछ देखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला बात यहाँ ये आता है कि टी एफ डब्ल्यू होता क्या है, जिसको पता नहीं है, जो आने वाले अपकमिंग स्टूडेंट्स है, फ्रेशर्स हैं, उनको ये बता दूं, T F W means for tuition fee waiver scheme. हमारे वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने बहुत पहले एक स्कीम चलाया था जो कि है tuition fee waiver scheme. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जो बच्चा इंजीनियरिंग पढ़ेगा, चाहे वो गवर्नमेंट में पढ़े या प्राइवेट में पढ़े, कहीं भी पढ़े, अगर वो इस कोटा से बिलोंग करता है, इस सेक्शन से बिलोंग करता है, ठीक है, तो वो सिर्फ ट्यूशन फ़ी देगा। ट्यूशन फ़ी का मतलब जो आप पढ़ते हैं उसका फ़ी, मीन्स टीचर का फ़ी, लाइब्रेरी फ़ी हो गया, एडमिशन वगैरह, बहुत एडमिशन तो है, बहुत सारा उल्टा पुल्टा जो कैंपसेस में डेवलपमेंट वगैरह, प्ले गेम, बहुत कुछ है, ये सब फ़ी उनके लिए माफ़ रहेगा, उनको कोई असर नहीं पड़ेगा, सिर्फ उनको ट्यूशन फ़ी से मतलब रहेगा। तो जो बच्चे जो कि इकोनॉमिकली उतना है नहीं अच्छा, ठीक है, फॉर एग्जांपल प्राइवेट कॉलेज में बहुत फ़ी रहता है ये सब जोड़ जाड़ के, तो वहाँ पे सिर्फ ट्यूशन फ़ी देना पड़ेगा उनको, ठीक है, ये छूट है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की तरफ से। अब बात यहाँ ये आता है कि tuition fee waiver scheme T F W कौन कौन बना सकता है। तो सबसे पहला बात यह आता है कि टी एफ डब्ल्यू वही बना सकते हैं जिनका फैमिली इनकम जो है, all the source family income 2.5 lakh से कम हो, मीन्स 2.5 लाख से जिसका एनुअल इनकम कम रहता है वही कैंडिडेट टी एफ डब्ल्यू के रेंज में आएगा, ठीक है। अगर वो आप नहीं कर, अगर आपका फैमिली इनकम ज़्यादा है और आप बना रहे हो तो आप एक टाइप का इलीगल एक्टिविटी कर रहे हो, आपका बाद में कैंडिडेचर कैंसिल भी हो सकता है, ठीक है।
वैसे तो इतना होता नहीं है बट हो सकता है, रिस्क क्यों लेना, ठीक। सबसे पहला बात ये हुआ। तो अगर आपका 2.5 लाख से कम है इनकम, आप कोई भी कैटेगरी के हो, एससी हो, एसटी हो, जनरल हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आप उससे कम हो तो आप टीएफडब्ल्यू कैटेगरी में आते हो। अब आता है सबसे पहले बात टीएफडब्ल्यू कैसे बनाएंगे और क्या होता है, कहाँ से बनाएंगे। तो टीएफडब्ल्यू बनाने के लिए आपको सबसे पहले डोमिसाइल तो अपना बनाना ही पड़ेगा। डोमिसाइल का मतलब है कि आप वेस्ट बंगाल के सिटीजन होने चाहिए। अगर आप वेस्ट बंगाल के सिटीजन नहीं होगे तो टीएफडब्ल्यू आपका बनेगा ही नहीं ऑटोमेटिकली, ठीक। तो पहला नंबर आपको डोमिसाइल होना पड़ेगा, डोमिसाइल यहाँ कराना पड़ेगा। वैसे भी डोमिसाइल का Performa वेबजी में लगता भी है और आपको डोमिसाइल तो होना ही पड़ेगा, ठीक। दूसरा नंबर आप टीएफडब्ल्यू की बात करते हैं। तो आपको बगल में मेरा टीएफडब्ल्यू का Performa दिख रहा होगा, ये है टीएफडब्ल्यू का Performa जो आपको वेबजी को ऑफिशियल साइट से मिल जाएगा। मेरा नीचे लिंक भी होगा, आप डाउनलोड कर सकते हो अगर आपने नहीं किया है तो, तो डिस्क्रिप्शन में। तो इसको करने के बाद आपको क्या करना है, आपको इसका दो कॉपी निकालना है। क्या करना है, टू कॉपीज़। मैं जो बता रहा हूँ प्रोसेस उसको याद रखना और कोई प्रॉब्लम होगा नहीं। टू कॉपीज़ निकालना है। अब कराएंगे कहाँ से, तो डिपेंड करता आप एक अर्बन सिटी में हो, अर्बन में हो या रूरल में हो। अगर आप गांव वगैरह रूरल एरिया में हो तो उसके लिए अलग है, अर्बन के लिए अलग है, because urban में म्यूनसिपल होता है, रूरल में तो म्यूनसिपल होता नहीं है। सो अगर आप रूरल में बिलोंग करते हो, मीन्स विलेज वगैरह में रहते हो, तो वहाँ पे आप कोई बीडीओ, मैं village development, so block development officer जो होते हैं, बीडीओ हो गए, ग्रुप ए गैजेटेड ऑफिसर्स हो गए, वहाँ से आप करा सकते हो, ग्रुप ए ऑफिसर्स, ठीक है, ये सबसे करा सकते हो। और अगर आप अर्बन में हो तो आप सबसे अच्छा कहाँ से करा सकते हो, जहाँ पे एसडीओ बैठते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, एसडीएम और एसडीओ ऑफिस जहाँ होता है आपका, वहाँ से आप करा सकते हो ईजिली। आपको आराम से वहाँ पे, वहाँ पे आप अगर जाओगे तो वहाँ पे आपका लिखा हुआ रहता है कि कहाँ पे क्या जमा करना, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा सब, तो वहाँ पे आप इजीली कर सकते हो अगर आप एक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में हो, अगर आप एक अर्बन में हो। और रूरल में के लिए वहाँ पे वही जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर वगैरह बहुत है, वहाँ से आराम से हो सकता है, उनको भी पता रहता है कि ये क्या है, ठीक है, कोई उतना टेंशन लेने की बात नहीं है। तो आप यहाँ पे आराम से कर सकते हो, सिग्नेचर करवा सकते हो वहाँ से, और उसके साथ साथ सिग्नेचर से वैसे ही नहीं होगा, आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा जो कि प्रूफ होता है। फॉर एग्जांपल अपने मम्मी पापा का आईडी हो गया, अपना आईडी हो गया, आपका सारा ट्वेल्व वगैरह का मार्कशीट वगैरह जितना है, ये सब मार्कशीट नहीं मीन्स एडमिट कार्ड, टेंथ का मार्कशीट, ये सब लगता है, पैन कार्ड वगैरह लग सकते हैं, और ये सब कुछ रहते हैं। और एक इनकम सर्टिफिकेट भी लगता है जो आपका काउंसलर से रहता है, ये भी लग सकता है। तो ये सब देने के बाद आपका क्या होता है, वहाँ पे जम जमा हो जाता है और एक दिन में ही मिल जाता है। सुबह दोगे शाम में तक या दो तीन घंटा के बाद ही आपको मिल जाएगा। एक कॉपी वो अपने पास रखते हैं फॉर एज अ प्रूफ और एक कॉपी आपको मिलता है। सो याद रखिएगा आपको दो कॉपी करवाना है इसलिए। तो ये प्रोसेस को आप इस्तेमाल करके आप टीएफडब्ल्यू बना सकते हो। अब यहाँ बहुत कोई का बात ये होता है कि बहुत किसी ने टीएफडब्ल्यू नहीं बनाया अभी तक और बहुत किसी ने बना भी लिया होगा, क्योंकि जनरली एग्ज़ाम जब आप देते हो वेबजी को उससे पहले ही बना लेना चाहिए, बट ड्यू टू लॉकडाउन बहुत कोई का यहाँ पे टाइम टेबल हिल गया है।
तो कोई टेंशन की बात नहीं है, जब खुलेगा सब तब आप इजीली बना सकते हो, सरकार को भी पता है, सबको पता है, तो टेंशन की बात नहीं है। और हाँ, जो 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं यार, वो आप जैसे कि जनवरी आएगा, आप ये सब काम में शुरू हो जाना, अपना डोमिसाइल TFW अपना प्रिपरेशन के लिए शुरू हो जाना 2021 के लिए, ठीक है। क्योंकि फरवरी मार्च में तो इसका एग्जाम हो ही जाता है, तो उससे पहले आप बना के रख लो तो टेंशन फ्री रहना है, ठीक है। क्योंकि अगर आप नहीं बनाओगे तो आप डायरेक्टली TFW से हट जाओगे काउंसलिंग के समय में। और एक और क्लियर कर दे बात कि जिसका TFW गलती से येस हो चुका है, जैसे कि उसको पता ना हो, उसका फैमिली इनकम भी ज़्यादा हो, वो उसको पता ही नहीं था कि TFW होता क्या, बस उसने येस कर दिया कि चलो येस कर देते हैं, तो उनके लिए टेंशन की बात कोई नहीं है। अगर आपने TFW yes किया है तो टेंशन मत लेना। काउंसलिंग में जब आप बैठोगे तो वहाँ पे कॉलेज के साथ TFW लिखा हुआ आएगा स्ट्रीम के साथ, कंप्यूटर साइंस इन TFW वगैरह दिस दिस, तो TFW को आप सेलेक्ट मत करना, ठीक। अगर आपने किया तो आपका प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि अगर आपने किया, अगर आपको वो मिल जाएगा ना तो आपको TFW का सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, जो आप तो दिखा पाओगे नहीं। तो इसलिए ध्यान रखना कि आपको TFW का चूज़ नहीं करना है। और जो TFW में ही जाना चाहते हैं उनको याद रखना है कि काउंसलिंग में सिर्फ TFW ही चूज़ करना, दूसरा चूज़ करोगे अगर तो आपका प्रॉब्लम होगा, क्योंकि आपके पास उतना फाइनेंशियल सपोर्ट है नहीं। आप TFW इसलिए बनाया क्योंकि आपको थोड़ा छूट मिले, तो अगर आप जनरल में ही चल जाओगे तो आपको उतना पैसा देना ही पड़ेगा। इसलिए काउंसलिंग के समय स्ट्रीम विथ TFW जो रहता है वही चूज़ करना। सो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बात था जो मैंने सोचा कि आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने खुद किया है तो मुझे पता है सारा। सो अगर कुछ भी डाउट हो, कुछ भी और कुछ जानना हो तो कमेंट करना, और ऐसे ही जानने के लिए सब्सक्राइब चैनल को कर देना, ठीक है। आपको ऐसे ही वीडियोस मिलता ही रहेगा। सो बस आज के लिए बस इतना ही गाइस। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, काउंसलिंग के एस्पेक्ट में भी इंपॉर्टेंट है, TFW कैसे यूज़ करना है बहुत इंपॉर्टेंट है, काउंसलिंग में कैसे कैसे यूज़ होता है, कहाँ से बनाना था, सब कुछ मैंने बताया है, ठीक है। कहाँ से बनाना है, क्या फॉर्म है, कहाँ ले जाना है, सब कुछ मैंने डिटेल में बताया है, तो इसको यूज़ करो। सो बस आज के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।